हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity to commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में most popular cup and handle pattern के बारे में बताने जा रहा हूं। इस पैटर्न के बारे में सबसे पहले आपको क्लियर बता दूं कि मैं आपको डेफिनेशन नहीं बताने जा रहा हूं। डेफिनेशन इसलिए नहीं बताने जा रहा हूं क्योंकि डेफिनेशन का कोई इंपॉर्टेंस नहीं रहता, ना ही आपको चार्ट पे लिखना रहता है, ना ही आपको चार्ट पे वो रीड करना रहता है। चार्ट पे जो काम रहता है, जो ट्रेडिंग में हेल्प करता है, वो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले कि हम cup and handle pattern को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, उसको पहचानेंगे कैसे, वो मैं आपको बताऊंगा। दूसरा, अगर हमने उसको पहचान लिया तो उसको हम ड्रॉ कैसे करेंगे, वो मैं आपको बताऊंगा। तीसरा, अगर हमने ड्रॉ कर लिया तो ड्रॉ करने के बाद हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, वो आपको आइडेंटिफाई करना। उसके बाद हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, वो आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना। और यही चार चीज़ आपको हेल्प करेगा और यही चार चीज़ के बेसिस पे आप ट्रेडिंग ले सकते हैं। तो यही चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ जिसके बेसिस पे आप cup and handle pattern को आइडेंटिफाई करके उसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। बाकी का फालतू चीज़ मैं आपको बता के आपका टाइम वेस्ट करना नहीं चाहूँगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको इस शेप पे फोकस करना है। देखिए प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आ रहा, उसके बाद यहाँ पे आपका ये कप बनाया, फिर ये हैंडल बनाया, फिर यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो cup and handle pattern में सबसे पहला पॉइंट जो है वो प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आना चाहिए। अगर यही प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ आता है तो फिर इसको हम छोड़ देते हैं, इसका कोई मतलब नहीं रहता। प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आना चाहिए, उसके बाद यहाँ पे आपका कप बनना चाहिए, ये आपका कप हो गया। उसके बाद आपका हैंडल बनना चाहिए, ये आपका हैंडल हो गया। और जो कप का हाईएस्ट पॉइंट है वो इसका भी हाईएस्ट पॉइंट होना चाहिए और वही हाईएस्ट पॉइंट हैंडल का होना चाहिए, यानी तीनों एक लाइन में होना चाहिए। और उसके बाद अगर ये ब्रेकआउट देता है, ये हमें ज़बरदस्त रिटर्न देता है। ये ज़बरदस्त रिटर्न क्यों देता है, सबसे पहले वो हम समझते हैं, फिर हम इसको आइडेंटिफाई करना बताएंगे। तो अगर आप यहाँ पे HINDALCO के चार्ट में देख सकते हैं, एक परफेक्ट एग्जाम्पल है cup and handle pattern का। देख सकते हैं यहाँ पे ये कप बनाया है, ये हैंडल बनाया है, फिर यहाँ पे हमें ब्रेकआउट भी देखने को मिला है। तो सेम ये जो शेप है ये नीचे आपको कार्बन कॉपी मिलेगा। लेकिन देखिए ये बनना कब स्टार्ट हुआ है, ये आपका बनना हुआ है स्टार्ट अक्टूबर के मंथ में, ठीक है। और ये कंप्लीट कब हुआ है, ब्रेकआउट कब दिया, ब्रेकआउट दिया आपका मार्च के मंथ में, यानी ये लंबा टाइम लिया है फॉर्म होने में, और इतना लंबा टाइम लेता है फॉर्म होने में तो ये आपको रिटर्न भी जबरदस्त देता है। तो सबसे पहले अगर आपको cup and handle pattern को आइडेंटिफाई करना है तो प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जाना चाहिए। यहाँ पे प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, फिर ये आपका कप बनाया है, और इसको आप एक तरीके से और आइडेंटिफाई कर सकते हैं कप में। ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है, सेम हाईएस्ट पॉइंट यहाँ भी बना है, मतलब इसको आप डबल टॉप के रूप में भी काउंट कर सकते हैं। पहला टॉप यहाँ पे बना है और दूसरा टॉप यहाँ पे बना है। तो हमने ये टॉप बनने के बाद कप ड्रॉ कर दिया, फिर यहाँ पे देखा कि फिर प्राइस नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर ये आपका हैंडल बना दिया। मतलब cup and handle shape को मैंने आइडेंटिफाई कर लिया, मैंने पहचान लिया। तो यहाँ पे हमने पहला point cup and handle pattern को ईजिली आइडेंटिफाई कर लिया, उसके बाद हमने ईजिली इसको ड्रॉ भी कर लिया। ड्रॉ करना काफ़ी सिंपल है, देख सकते हैं ये आपका कप बनाया है और ये आपका हैंडल बनाया और तीनों आपका सेम लाइन में। तो यहाँ पे भी सेम पैटर्न है, ड्रॉ करना कोई मुश्किल नहीं है। तो यहाँ पे हमारा दो पॉइंट क्लियर हो गया, आइडेंटिफाई करना और ड्रॉ करना। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है टारगेट प्राइस, वो कैसे हम डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो इसका साइज है सेम अमाउंट ऑफ हम टारगेट प्राइस यहाँ पे भी रखेंगे। तो अगर हम HINDALCO के केस में बात करें तो जो इसका साइज होगा same amount of target price हम यहाँ पे भी रखेंगे। ठीक है, टारगेट प्राइस आइडेंटिफाई करने का यही मेथड है cup and handle pattern के बेसिस पे। तो कितना पॉइंट है चलिए वो आइडेंटिफाई करते हैं। तो इसका अगर हम लोएस्ट पॉइंट की बात कर लें तो इसका लोएस्ट पॉइंट हो रहा है आपका लगभग 425 से लेके 450 भी आप रख सकते हैं। तो इसका सेप कितना हो गया, 100 से लेके 125 पॉइंट्स। तो हमारा जो टारगेट प्राइस होगा यहाँ पे भी कितना होगा, 100 से लेके 125 पॉइंट्स। ये 100 से 125 पॉइंट्स हम कहाँ से काउंट करेंगे, जहाँ से ब्रेकआउट दिया है, ये जो येलो लाइन दिख रहा है इसके ऊपर से। और येलो लाइन है आपका कहाँ पे, ये है आपका 550 के लेवल पे। यहाँ से अगर हम 125 पॉइंट ऊपर जाते हैं तो ये आपका होता है 675 से लेके 650। इसको मैं एकदम क्लियर कट बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो हमारा टारगेट प्राइस है वो आप क्लियर देख सकते हैं, 650 से लेके 675 ये हमारा टारगेट प्राइस है। और HINDALCO की अगर मैं बात करूं तो ऑलरेडी आपका 620 करीब ट्रेड कर रहा है, यानी जहां से ब्रेकआउट दिया था वहां से ये लगभग 70 पॉइंट्स ऑलरेडी ऊपर निकल गया है। और जब ये ब्रेकआउट दिया था मैंने शॉर्ट्स वीडियो इसके ऊपर बनाया था एक मिनट वाला, और उसमें मैंने आपको बताया था कि HINDALCO में हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो शॉर्ट्स वीडियो आप तक पहुंच गया होगा, अगर नहीं पहुंचा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी वो शॉर्ट्स वीडियो आप तक पहुंचेगा, क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ रहते हैं जिनको हम लॉन्ग वीडियो में एक्सप्लेन नहीं कर सकते, उसके लिए हम शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं, वो वीडियो आप तक पहुंचे वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है, और नहीं तो चैनल पर रेगुलर बेसिस पे विजिट करते रहिए। और आप आई बटन पे क्लिक करके भी वो वीडियो देख सकते हैं अगर आपको यकीन ना हो तो। तो यहाँ पे हमने टारगेट प्राइस डिसाइड कर लिया। अब लास्ट पॉइंट आता है हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा। स्टॉप लॉस की अगर मैं बात करूं तो जो हैंडल का लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, नहीं तो जो कैंडल ब्रेकआउट दिया है, जो यहाँ पे कैंडल आपको सर्कल में दिख रहा है, इसका लोएस्ट पॉइंट स्टॉप लॉस के रूप में यूज कर सकते हैं। तभी यूज कर सकते हैं जब कैंडल का साइज इस साइज का हो। अगर कैंडल इससे छोटा है और वो ब्रेकआउट दिया है तो ये वाला स्टॉप लॉस नहीं चलेगा, फिर आपको यही रखना पड़ेगा। तो दोनों में से जो सहूलियत है वो स्टॉप लॉस के रूप में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं क्या अभी हम एंट्री कर सकते हैं? अभी आप एंट्री कर सकते हैं करने को, लेकिन एक चीज़ आपके फेवर में नहीं रहेगा, वो होगा आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, क्योंकि यहाँ पे स्टॉप लॉस जो इसके बेसिस पे बनता है वो यही स्टॉप लॉस बनेगा। बाकी अगर आप चाहो तो अपने हिसाब से स्टॉप लॉस रख सकते हो, एंट्री करने को कर सकते हो। 650 और 675 के टारगेट प्राइस के लिए आप यहाँ पे जा सकते हो, इस टारगेट प्राइस तक जाता हुआ जरूर दिखेगा। लेकिन स्टॉप लॉस यहाँ पे क्या रखना पड़ेगा वो आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग इससे ऊपर का स्टॉप लॉस नहीं बनेगा और ये स्टॉप लॉस बनता है तो फिर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में नहीं होगा। तो एक्चुअली जो स्टॉप लॉस बनेगा वो 500 का बनेगा और यहाँ पे अगर आप रखते हैं तो 530 का। ये दो स्टॉप लॉस बनेगा, इसके बेसिस पे आप 675 और 650 के टारगेट प्राइस के लिए ईजिली जा सकते हैं और सही एंट्री था यहाँ पे। तो cup and handle pattern बनने में अच्छा खासा टाइम लगता है, इसको आइडेंटिफाई करना, ड्रॉ करना है, फिर आपको टारगेट डिसाइड करना है, ये जितना है उतना ही टारगेट होगा मिनिमम, और उसके बाद आपको बाई साइड की तरफ जाना है, क्योंकि जब भी ये बनता है आपको ज़बरदस्त रिटर्न देता है शॉर्ट टर्म में पोजिशनल बेसिस पे। इसमें आप इंट्राडे बेसिस पे एंट्री ना लीजिए, क्योंकि इंट्राडे में हो सकता है कि रिटर्न ना दे, लेकिन पोजिशनल बेसिस पे ये आपको ज़बरदस्त रिटर्न देगा, जैसा कि आपने HINDALCO में देखा। HINDALCO में हमें परफेक्ट एग्जाम्पल मिला है cup and handle pattern का। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इस पैटर्न के बारे में समझ में आ गया होगा और इसको यूज़ कैसे करना है वो भी आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।